बीजेपी कार्यकरताओं ने भानू प्रतापूर में पकड़ा सराप कजखीरा कॉंग्रेस पर लगाये गंबीर आरोब बतादे की भाजपा नेता आलोग ठाकूर ने वीडियो जारी करते हुए बताया कि भानू प्रतापूर उप्चुनाओं को जितने के लिए जनता को प्र सराप पाया गया गाड़ी की जानकारी देते हुए उन्होंने बताया कि सीजी 19 बीजे 31-26 किसी नूरानी नाम के वेक्ति का गाड़ी बताया जा रहा है जिसमें भारी मात्रा में सराप पाया गया है भाजपा कारकरताओं ने मुख्यमंत्री भुपेज बगेल और उनकी सरक कंबल बाठना बंद करो दारू कंबल बाठना बंद करो देखें अभी 19 बीजे 31-26 कभी करिब करीब इसमें पूरा एक लोड दारू करिब सव पेटी रहा होगा जिसमें से 65-70 पेटी बचा हुआ है यह एक जगा उतार के हमको सूचना मिली कि यह दारू जगा-जगा उतार रहे हैं और पीछे करके हम पकड़े तो जैसा कर रहा कि खेत तरप लाके गाडी को खड़ कर दिया गया और ईसमें इनके चालक को नूरानी के नाम से गाडी है जब सर्च करें सीजी उननीस बीजी किसके नाम से है तो यह गाड़ी किसी नूरानी के नाम से पाया गया है आप देख सकते हैं भुपेज बगेल चल प्रपंज कपड से यह चुनाव जीतना चाहता है गरीबों के लिए पाणी नहीं मिल रहा है नल जल योजना नरेंद जी कोरोन कालखंड में लोगों को वैक्सिल लगवा रहे थे कोरोना से निजात दिलाने के लिए तो यह आल लाउन दारू बाट रहे हैं और आज चुनाव में देखिए गाड़ी के साथ बाट रहे हैं आप पीछे देखिए मानने हमारे पत्रकार बंदों से आगरा बाकि कुछ ले उत्रा हुआ है कुछ खूटा हुआ है इस प्रकार से आप देख रहे हैं कैसे चल प्रपंज कपट से इस चुनाव को जीतना चाहरा है और यहां की जनता समझ चुकी है इनके दारू ब्रस्टाचार के पैसे कंबल साड़ी से यहां बिकने वाली नहीं है यह दोहजार अठारा में इसी धोखा खाके यह इतने बहुमत से आ गया है लेकिन अब इनकी यह सब भरस्टाचार और यह दारू खोरी सराप खोरी यह नहीं चलने वाली है नहीं चलने वाली है भुपेश बगेल होस्त में आओ दारू साड़ी कंबल बाठना बंद करो बंद क झारू